हाँ ठीक है, चलो कौन कौन सा क्वेश्चन है अब बारी बारी से बताना, ज्यादा चूचा नहीं करना, इधर ऑनलाइन वालों को डिस्टर्ब हो जाएगा, है ना, तो तुम लोग थोड़ा ठीक ठाक ढंग से। हाँ चलो
सेवन नंबर क्या दर्शन
सेवंथ नंबर, रुको पहले कौन सा क्वेश्चन छोड़ा था मैं, पहला दूसरा तीसरा सब बताता ही चला गया था।
Yes sir.
आपका पहला दिन है ना, हम्म, हो जाओ सेटल हो ही जाओ। आपके पास है क्वेश्चन? प्रिंट आउट निकालो क्वेश्चंस का, प्रिंट निकाल निकाल लिए हो ना, नहीं तो मोबाइल में देख लो, कोई दिक्कत की बात नहीं है, क्वेश्चन कॉपी में तो रहे, इनको भी दिखाते जाओ, ठीक है, आप उनसे क्वेश्चन देख लीजिए। पहला क्वेश्चन डिस्कस कर लिए थे हम लोग, दूसरा क्वेश्चन, तीसरा, चौथा क्वेश्चन, पांचवा क्वेश्चन, ये मैं नहीं लिखवाया था।
Yes sir. Yes. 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 Sir
प्रारब्ध कर्म किसे कहते हैं, क्या इसको नष्ट किया जा सकता है? प्रारब्ध कर्म किसे कहते हैं ये तो मैं समझाया था। अब प्रारब्ध कर्म को नष्ट किया जा सकता है, हाँ या नहीं?
हाँ।
नहीं किया जा सकता। नहीं किया कृत प्रणाश कर्म
सर ना मैं तीन चार आर्टिकल्स पढ़ी थी भगवत गीता योगा।
रिलैक्स रिलैक्स रिलैक्स। ढूंढा किसी ने, नहीं किया जा सकता, ऐसा तुम सोच के बोल रही हो कि सर्च की?
कृत प्रणाश में भी तो लिखा है कि जो कर्म किए उसका फल अवश्य मिलेगा।
जो कर्म किया जाएगा उसका फल अवश्य मिलेगा, ऐसा कृत प्रणाश है, बिल्कुल सही मुद्दा,
एक सर सर पर भगवत गीता में श्री कृष्ण ने कहा है कि आप मेरी शरण में आ जाओ, मैं आपको सभी पापों से मुक्त कर दूँगा।
ये भी सही बात है।
और एक योगानंद जी का मैं पढ़ी थी, उसमें वो लिखे थे कि आप दृढ़ इच्छा शक्ति द्वारा विशुद्ध आध्यात्मिक जीवन व्यतीत करके अपने प्रारब्ध कर्म को बदल सकते हो।
तो एक दार्शनिक हैं जो ये कहते हैं कि अपना प्रारब्ध कर्म आप बदल सकते हैं, ऐसा ये कहीं से सर्च की है, और इन्होंने सर्च किया कि भगवत गीता में श्री कृष्ण जी स्वयं कहते हैं क्या कि आपके कर्मों को शून्य किया जा सकता है, प्रारब्ध कर्मों को नष्ट किया जा सकता है, तभी तो बोलेंगे ना वो सब जन्म मुझी से पाते हैं फिर लौट मुझी में आते हैं, तो प्रारब्ध कर्म शून्य किया जा सकता है। लेकिन आपका वाला मुद्दा, अभी यही, यही तर्क चाहिए था मुझे, उत्तर तो बन जाएगा, लेकिन कुछ लोग बोल रहे हैं प्रारब्ध कर्म समाप्त किया जा सकता है, और आपका तर्क यह है कि चूँकि हमने कृत प्रणाश पढ़ा है कि भाई जो कर्म किया जाएगा उसका फल अवश्य मिलेगा, इसका मतलब प्रारब्ध कर्म को नष्ट नहीं किया जा सकता। तो कितने लोगों ने पक्ष में तर्क रखा कि हाँ, हाथ ऊपर करके बताओ कि प्रारब्ध कर्म नष्ट किया जा सकता है, हाँ कितने लोग बोले हो? केवल एक, अच्छा दो तीन चार पांच, ऐसे उगना मत बार बार, धीरे धीरे। कितने लोग बोले हो नहीं? नहीं वालों की संख्या काफी ज्यादा है। और कितने लोग इस क्वेश्चन का आंसर नहीं लिखे, वो लोग हाथ ऊपर करें, मतलब सोचने की कोशिश ही नहीं किए,
नहीं सर, मैं लिख नहीं पाई।
क्या लिख नहीं पाई?
समझ ही नहीं आया।
अरे समझ आ गया लेकिन लिखा
अच्छा समझ आया लेकिन क्या लिखें समझ नहीं आया। कुछ तो एक बात लिखते। चलो देखो यहाँ पर, यदि कोई एक वृक्ष है, ये उसकी जड़ें, ये वृक्ष है, तो अवश्य ही इस वृक्ष का जन्म किसी एक बीज से हुआ है। किससे हुआ है? हम मान सकते हैं ऐसा। ज्यादा बायोलॉजी में मत जाना कि सर पत्तों से भी पेड़ बन जाते हैं, तने से भी, वो क्राफ्टिंग, ये मत सिखाना। हम मूल सिद्धांत मानते हैं बीज से वृक्ष। और अगर ये वृक्ष है तो इस वृक्ष से ही फिर से क्या मिलेगा हमें? एक बीज। और वह बीज फिर से एक वृक्ष से खूब सारे बीज निकलेंगे और इन बीजों से फिर बहुत सारे वृक्ष बनेंगे और उन बीजों से फिर बहुत सारा वृक्ष बनेगा। वृक्ष से बीज, बीज से वृक्ष, वृक्ष से बीज, ऐसा बनता चला जाएगा। ऐसा होता रहेगा। यही बात है। कर्म, कर्म फल, कर्म फल से फिर से एक कर्म, कर्म से फिर से एक कर्म फल, ऐसे ही चलता रहेगा। इसे ही हम लोगों ने कृत प्रणाश में पढ़ा था। परंतु क्या होगा कि इस बीज को उगने के लिए सही वातावरण ही ना मिले, ना इसे नमी मिले, ना इसे उपजाऊ भूमि मिले, उल्टा ये धूप में भूंज जाए। भूंजा हुआ बीज, समझ रहे हो? बीज के अंदर की शक्ति क्षीण हो जाए, उत्पादन शक्ति क्षीण हो जाए। अर्थात किसी भी कर्म को हम यदि चाहें तो जैसे बीज को हम लोग माहौल नहीं देंगे उसके दोबारा उपजाऊपन के लायक, वैसे ही हम अपने कर्मों को बना सकते हैं किसी प्रक्रिया से। कौन सी प्रक्रिया पता नहीं। जैसे बीज का हमको पता है कि उसको हम लोग भूंज के रख दें, उसको हम लोग क्या है वो नमी ही ना दे, वो मिट्टी ही ना दे, तो वो नहीं उगेगा, पड़ा रहेगा। बीज तो कई सालों तक पड़ा रहता है ना भाई, उसको उचित माहौल मिलता तब तो। तो बीज के बारे में हमको ज्ञान है। वैसे ही यदि हम अपने जीवन के ज्ञान को उस स्तर तक ले जाएँ कि हम अपने कर्म रूपी बीज को, हम अपने कर्म रूपी बीज को शून्य कर दें, या कर्म को इतना भूंज दें, इतना परम ज्ञान, इतना ब्रह्म ज्ञान प्राप्त कर लें कि हमारा कर्म तो हो परंतु उससे फल का जन्म ना हो, तब हम अपने प्रारब्ध कर्म को रो-, नष्ट कर सकते हैं। हाँ, हम प्रारब्ध कर्म को नष्ट कर सकते हैं। समझ में आई बात?
यार तो कर्म का फल तो होगा ही, भले वो अच्छा हो या बुरा हो।
इसी चीज को तो दर्शन में हमको पढ़ना। आज तुम्हारा पहला दिन तो नहीं है ना, कर्म सिद्धांत के दिन थे ना। यही भारतीय दर्शन है। भारतीय दर्शन का कोर कॉन्सेप्ट यही है कि हमने आरंभ किया कि जीवन में दुख है, और दुख क्यों है? क्योंकि हमारा जन्म हुआ है और हम कर्म कर रहे हैं। तो हमारा का-, हमारा लक्ष्य क्या है कि हम जन्म ही ना पाएँ, इस जन्म मरण के चक्र से दूर हो जाएँ। और वो कब होगा? जब हमारा कर्म शून्य हो जाएगा। कृत प्रणाश का सिद्धांत कहता है कि कर्म का फल अवश्य मिलेगा। अब उसको वहीं रहने दो, ठीक है, भारतीय दर्शन की यही विशेषता है कि हम सिद्धांतों को पैरेलल में लेके चलते हैं। यदि आप साधारण कर्म करेंगे तो उसका फल अवश्य मिलेगा, इसीलिए हमको जानना है कि हम ऐसा कर्म करें जिसका फल ना मिले, और इसी जानने की यात्रा ही तो दर्शन है। यही ज्ञान, इसे ही हम कहते हैं क्या? ब्रह्म ज्ञान। इसे ही हम कहते हैं क्या? परम ज्ञान, जो हमें लेकर के जाता है मोक्ष तक। तो कर्म तो फंसा हुआ है, संचित कर्म है, प्रारब्ध कर्म है, संचयमान कर्म है, और उसी प्रारब्ध कर्म को क्या हम शून्य कर सकते हैं? पूछा क्या गया, क्या इसको नष्ट किया जा सकता है? आप बोलोगे हाँ, इसे नष्ट किया जा सकता है। और इसे नष्ट करने का सिद्धांत ही भारतीय दर्शन में सिखाया जा रहा है। गौतम बुद्ध ने कहा ना कि दुख है, दुख का कारण है, लेकिन अंततः उन्होंने बताया ना कि यदि आप अष्टांगिक मार्ग के राह पर चलेंगे तो आपका दुख समाप्त हो जाएगा, अर्थात आप जीवन मरण के, जीवन मृत्यु के चक्र से मुक्त हो जाओगे। यही तो मोक्ष है। समझ में आई बात? हाँ कि ना? लेकिन अब इसको लिखेंगे कैसे? चलो लिखो, चलो लिखो। ऐसे कर्म, ऐसे कर्म जिनका फल मिलना अभी प्रारंभ हो चुका है, ऐसे कर्म जिनका फल मिलना प्रारंभ हो चुका है, वे ही प्रारब्ध कर्म हैं, वे ही प्रारब्ध कर्म हैं। इस कर्म का संबंध, इस कर्म का संबंध अतीत से भी हो सकता है, अतीत जीवन से भी हो सकता है। इस कर्म का संबंध अतीत जीवन से भी हो सकता है। मृत्यु के समय, मृत्यु के समय इस कर्म का कुछ भाग हमारे साथ अगले जन्म में भी जाता है, हमारे साथ अगले जन्म में भी जाता है। यही भाग प्रारब्ध कहलाता है, यही भाग प्रारब्ध कहलाता है। ठीक, अब इसके छोटे से अंश को बस लिखना आप लोग, ये मैं पूरा डिफाइन कर दिया, लेकिन इसमें छोटे से अंश को लिखना, या तो पहले ही लाइन को बस लिखना। ठीक, लिखिएगा, ब्रह्म ज्ञान, ब्रह्म ज्ञान की प्राप्ति, ब्रह्म ज्ञान की प्राप्ति से जीवन मरण के चक्र से, ब्रह्म ज्ञान की प्राप्ति से जीवन मरण के चक्र से मुक्त होकर प्रारब्ध कर्म को नष्ट किया जा सकता है। अब चूंकि दो ही नंबर में है तो बहुत ज्यादा नहीं लिखेंगे हम लोग, ये कोर कॉन्सेप्ट को समझ लो। और इस बातों का, इन बातों को आप लोग पहले भी किसी किसी आंसर में लिखे हुए हैं कि ब्रह्म ज्ञान क्या है, दैवी ज्ञान वो क्या है, इन सब बातों में, और आगे भी हम लोग चर्चा करते रहेंगे। ठीक है, ये प्रारब्ध कर्म। चलो उसके बाद छठवां क्वेश्चन लिखे थे हम लोग, भारतीय एवं पाश्चात्य दर्शन के मुख्य अंतरों को स्पष्ट कीजिए, हम लोग लिखे थे। फिर हमने क्या दर्शन सभी विषयों की जननी है, ये लिख लिए, शाबाश।
नहीं।
नहीं
सर उतना अच्छा आंसर नहीं लिखा। सर वो
उतना अच्छा क्या होता है, ठीक है चलो जो लिखे उसको चेक कराना, ठीक। फिर अगर मुझे लगेगा कि किसी के भी उत्तर संतुष्टि लायक नहीं है तो मैं लिख करके खुद ग्रुप में डाल दूंगा, उसको लिखना, या तो मुझे लगेगा जिसका उत्तर थोड़ा ठीक ठाक सटीक मात्रा में है उसी के उत्तर को क्या है फोटो खींच के डाल दिया जाएगा। ठीक है, थोड़ा तो मेहनत करो, इतना समझे हो दर्शन विषयों की जननी है।
इसमें ना
दर्शन का मतलब ही होता है क्या, जानने की इच्छा, ज्ञान की इच्छा। ज्ञान किसका? एक्स का। अबे वो एक्स नहीं जो तुम लोग सोचे, तुम लोग यार सीधा वहीं कुछ भी एक्स कोई,
philosophy में ना सर ये, ये एक्स करके ही एक एग्जांपल लिया हुआ है।
हाँ वही होता है ना भाई। दर्शन का मतलब क्या है? दर्शन का मतलब क्या है कि ज्ञान की इच्छा रखना। अब ज्ञान किसका?
किसी विषय का।
किसी भी विषय का। जब हम लोग ज्ञान ढूंढने जाते हैं, यहीं से फिजिक्स का जन्म हुआ, यहीं से केमिस्ट्री का जन्म हुआ, यहीं से बायोलॉजी का जन्म हुआ, गणित का जन्म हुआ। अब गणित का जन्म क्यों हुआ? जब आप फिजिक्स केमिस्ट्री पढ़ोगे तो आपको बार-बार मैथ्स के टर्म का यूज करना पड़ेगा ना। मैथ्स क्या है? साइंस के साथ बात करने की एक भाषा ही तो है। भाषा का जन्म होगा ताकि हम अपने आप को क्या करें, व्यक्त कर सकें। बहुत सारी बातें हैं जिसको हम अपनी भाषा में व्यक्त नहीं कर पाते हैं, है ना। तो सभी विषयों का, सभी विषयों का जन्म यहीं से हुआ और इसीलिए दर्शन को क्या कहा जाता है, सभी विषयों की जननी। और इस पे आखिर में क्या मिलता है फिर? अंतिम ज्ञान भी तो वही, मास्टर डिग्री जाकर के, डॉक्टरेट भी जाकर के क्या मिलता है? Philosophy in
सर।
डॉक्टरेट philosophy, ये क्या, किस, किसी भी एक पर्टिकुलर विषय पर ही जाकर एमफिल का डिग्री जो मिलता है, जाकर के वही अंत होता है। तो दर्शन सभी विषयों की जननी है, इसको सिद्ध करने की कोशिश करना। दो चार नंबर में ही तो पूछा है, कौन सा आठ नंबर की बात है, हैं? दो ही नंबर पूछा है। फिर आठवां क्वेश्चन हमने लिखा था कल, नौवां क्वेश्चन, दसवां भी लिखे थे। भारतीय दर्शन की विशेषताओं का व्याख्या कीजिए। ये इकलौता आठ नंबर का क्वेश्चन था जो मैं छोड़ा था, और छोड़ने के पीछे कारण यह था कि कुछ दिन पहले ही मैं पूरा सात आठ पॉइंट बोर्ड में लिख करके आपको बता दिया था। क्या उसको आपने लिखा?
Yes sir.
आजकल मैं चेक कराओ यार आप लोग कॉपी कैसे लिखो वो पता चले, ठीक है।
Yes.
पवन, ये वाला क्वेश्चन का आंसर आपका नहीं पड़ा, मैं दिखाइएगा तो एक बार। एक दूसरा क्या है,
आस्तिक एवं नास्तिक दर्शन।
लिखे हो कि नहीं लिखे हो? कॉपी में दिखा नहीं था मुझे, वो नहीं लिखे हो ना, तभी मेरे को लगा कैसे छूट गया क्वेश्चन। फिर उसके बाद में आस्तिक नास्तिक दर्शन, ये सब तेरह चौदह पंद्रह ये क्वेश्चन लिखे हुए थे। दर्शन जीवन का रूपांतरण है।
तेरह भी दर्शन भारतीय।
भारतीय दर्शन केवल सिद्धांत ही नहीं अपितु एक निदान भी है, व्याख्या कीजिए। ये लिखे थे ना हम लोग। भारतीय दर्शन निराशावादी नहीं है, उसमें हम लोग यही तो बताए थे कि भारतीय दर्शन निदान भी ढूंढता है, तो उसको अपने भाषा में चार नंबर में कन्वर्ट करने की कोशिश तो करो, कर लोगे ना।
Yes yes sir.
फिर उसके बाद क्वेश्चन कहां पर आया कि दर्शन जीवन का रूपांतरण, टिप्पणी करें।
हाँ ये
दो नंबर में मात्र लिखे इसको, क्या लिखे भाई?
नहीं।
नहीं लिखे इसको। कितने लोग नहीं लिखे? मैक्सिमम लोग, शाबाश। पचपन सब्जेक्ट ज्यादा पड़ जा रहा है आप लोग को, कैसे लिखोगे? चलो कल लिख करके आना, कोशिश करना कि लिखवाऊं?
लिखवा दो ना। फिर लिखवा दो।
आंसर तो यही आएगा सर, लिखवाओ लिखवाओ, चलो लिखो। क्या याद रखोगे तुम लोग भी, लिख ही लो। दर्शन जीवन का रूपांतरण है। दर्शन को जीवन का अंग कहने का कारण यह है, दर्शन को जीवन का अंग कहने का कारण यह है कि, कि भारत में दर्शन का विकास, दर्शन का विकास जगत के दुखों को, जगत के दुखों को दूर करने के उद्देश्य से हुआ है, दूर करने के उद्देश्य से हुआ है।
अगर मात्र इतना ही आप समझ गए तो अब इसको इलेबोरेट करके दो नंबर या चार नंबर कितने भी आप लिखने की क्षमता रखिए। यही चीज हम लोग पिछले दो दिनों से कर रहे हैं, या कल भी मैं इस बात को कई जगह कई बार लिखवाया हूं। अगर जीवन के दुखों को दूर करने के लिए हुआ है ऐसा हमने कहा, तो दुखों को दूर कैसे किया जा सकता है? जीवन में ज्ञान का प्रकाश लाकर, हमारे कर्मों को शुद्ध करके। बौद्ध मत में जिसको हम अष्टांगिक मार्ग कहें, जैन मत में क्या कहें, पंच महाव्रत कहें, या हम गीता दर्शन को पढ़ें या किसी भी दर्शन को पढ़ें, हम हमेशा दुखों से दूर जाने के लिए उचित कर्म को ढूंढते हैं। और कर्म क्या है? कर्म ही जीवन है। कुल मिलाकर के दर्शन जीवन का अभिन्न अंग है। समझ में आई बात? हाँ कि ना? तो कर्म सिद्धांत की ओर आगे बढ़ते हैं। इसीलिए इस लाइन में आगे आप बढ़ा सकते हो कि दुखों को दूर करने के लिए कर्म सिद्धांत को कर्म सिद्धांत प्रतिपादित किए गए हैं। दुखों, जीवन में दुखों को दूर करने के लिए कर्म सिद्धांत एवं ब्रह्म ज्ञान।
सर, मानव को अंतिम सत्य तक पहुंचाने तथा ब्रह्म की खोज करने हेतु कर्म का उद्भव किया गया है।
पहला दिन है ना आज। गांधी जब 1915 में आए थे, गांधी जी 1918 तक खाली सुने थे। अभी तीन से चार दिन लगेगा तुमको, ठीक है। कर्म का सिद्धांत एवं ब्रह्म ज्ञान का सिद्धांत प्रतिपादित किया गया है। अब अलग-अलग दर्शन में किया गया है, अलग-अलग तरीके से किया गया है। चूंकि दो नंबर के लायक है तो ज्यादा एक्सप्लेन नहीं करेंगे हम लोग, ठीक है। और यही ज्ञान और कर्म का मार्ग ही तो क्या है? जीवन है। हमको जीवन ऐसे ही जीना है कि इस ज्ञान को प्राप्त करते रहें और ऐसे कर्म करते रहें, यहीं से जीवन होगा, ठीक है। तो जीवन का अभिन्न अंग है। अगला क्वेश्चन क्या है?
नास्तिक शिरोमणि।
नास्तिक शिरोमणि, दर्शन सभी, फिर से नास्तिक शिरोमणि हो गया, ये चैप्टर खत्म। कोई दिक्कत किसी को?
नहीं।
यहां तक हमारा एक अध्याय हो गया समाप्त। तो चलिए आगे बढ़ते हैं हम लोग जबरदस्त तरीके से अगले अध्याय में। क्या है भाई अगले अध्याय का नाम हमारा?
वेद।
वेद एवं उपनिषद। वेद एवं उपनिषद। मुद्दा यह है, वेद क्या है? वेद एवं उपनिषद।
तो क्वेश्चन ये भी आ सकता है आपके लिए सीधे सीधे, वेद क्या है पूछा जा सकता है, उपनिषद क्या है, और मेरे ख्याल से किसी साल तो पूछा भी गया है कि उपनिषद क्या है। एक बार देख लें कि क्या क्या क्वेश्चन आया है इस पोर्शन से, वेद एवं उपनिषद को लेकर क्या क्या क्वेश्चन आया है। जल्दी से देखो, एक बार ओपन करो पेज, क्या क्वेश्चन आया है। रीत से आप क्या समझते हैं, उपनिषद का क्या, ये देखो मैं बोला उपनिषद का क्या अर्थ है, कृत प्रणाश और अकृताभ्युपगम से आप क्या समझते हैं, प्रस्थानत्रयी से आप क्या समझते हैं, प्रस्थानत्रयी क्या है, प्रारब्ध कर्म क्या है, ये प्रारब्ध कर्म उधर जाना चाहिए था, ठीक है, ये हो गया आपका प्रारब्ध कर्म। वैदिक परंपरा में रीत क्या, बार बार मतलब कि क्या क्या पूछा है, उपनिषद, रीत, प्रस्थानत्रयी, बस, और कृत प्रणाश वाली बात, कृत प्रणाश और अकृताभ्युपगम ये तो आप समझ ही चुके हो। और सबके सब पूछे कितने में गए हैं, दो दो नंबर। तो बहुत छोटा सा अध्याय है हमारा जहां पर हम लोग दो दो नंबर, लेकिन खाली इतना ही नहीं पढ़ेंगे, कुछ और भी बातें मैं पढ़ा देता हूं। क्या पता कल को ब्रह्म क्या है पूछ दे आपको, कल को आपको पूछ दे, अभी उपनिषद का अर्थ बताइए बोला, कल आपको वेद का अर्थ पूछ दे। तो पहले इन चीजों को समझ लेते हैं, ठीक है। वेद क्या है, ब्रह्म क्या है, आत्मा क्या है, और तब हम समझेंगे क्या कि रीत क्या है। जब तक ब्रह्म और आत्मा को नहीं जानेंगे कैसे जानेंगे रीत क्या है। तो चलिए इसको ढूंढते हैं हम लोग, वेद क्या है, इस प्रश्न का उत्तर ढूंढते हैं। चलिए तो प्री के नॉलेज के हिसाब से बताइए जरा, वेद क्या है? हाँ भाई, क्या है वेद? अरे वेद हैं कितने, कितने हैं? देखो वेद के आपको अगर ध्यान से देखोगे तो वेद के कुछ अलग अलग अंग हैं। या तो वेद क्या है, वेद का एक अंग है संहिता, जिसके अंतर्गत हम लोग देखते हैं चार वेद हैं। एक हम लिखते हैं क्या, ऋग्वेद, फिर सामवेद, फिर यजुर्वेद और फिर अथर्ववेद, है ना। हम ये सारे वेद देखते हैं। और फिर हम देखते हैं कि इन वैदिक संहिताओं के ऊपर ही अलग-अलग फिर क्या हुए, कर्मकांड लिखते लिखते चले गए, जिसे हम कहते हैं क्या, ब्राह्मण ग्रंथ। क्या लिखे गए? ब्राह्मण ग्रंथ, जिनमें मूलतः कर्मकांडों की व्याख्या की गई। ठीक है बात। फिर उसके बाद क्या आ गए भाई, अरण्यक आए। अरण्यक जिस पर किसकी चर्चा हुई, तप की चर्चा हुई। और उसके पश्चात फिर रचना हुई है किसकी, उपनिषद की। किसकी रचना हुई? उपनिषद की। हम जानते हैं कि चारों वेदों के अपने अपने ब्राह्मण, अरण्यक और उपनिषद हैं। ऋग्वेद के भी ऐतरेय वगैरह सब पढ़े हम लोग। खूब सारे ब्राह्मण, अरण्यक, उपनिषद आप लोग प्री में खूब याद करके रखते हो। ऐतरेय, तैतरेय, पंचवीस, षडवीस, ये सब याद करके बृहदारण्यक, उपनिषद में आप कठोपनिषद वगैरह, ईस, केन, प्रश्न, बहुत सारे मांडुक्य उपनिषद, मुंडक उपनिषद सब याद करके बैठे हुए थे।
अब हम लोग थोड़े से दूसरे फील्ड में जाते हैं। अब हम लोग वो नाम को नहीं ढूंढेंगे। अब पहले हम देखते हैं कि आखिर वेद है क्या। ये सारा सारा वैदिक और उत्तर वैदिक काल में आप लोग ये सारा चीज पढ़े थे। अब पहले हम ढूंढते हैं कि आखिर वेद क्या है। तो जब वेद क्या है इस प्रश्न का उत्तर ढूंढने हम गए तो हमें पता चला वेद शब्द की उत्पत्ति हुई है विद से। किससे हुई है भाई? वेद शब्द की उत्पत्ति हुई है विद से। विद का मतलब होता है क्या? ज्ञान। क्या मतलब होता है क्या विद का? ज्ञान। अर्थात वेद क्या है? वेद जो है ज्ञान के लिए है, और अगर मैं और सटीकता से कहूं तो ये ब्रह्म ज्ञान के लिए है, परम ज्ञान के लिए, वो सर्वोच्च ज्ञान के बारे में है। वेद क्या है? वेद, वेद जो है विद धातु से बना है, जिसका अर्थ होता है क्या? ज्ञान। कल को आएगा डेफिनेशन तो ये सब लिखना होगा आपको, मैं लिखवाऊंगा नहीं, फिर बता दे रहा हूं। क्या? वेद विद धातु से बना है, जिसका अर्थ होता है क्या? ज्ञान। और यहां पर किस ज्ञान के बारे में बात चल रहा है? बात चल रही क्या? ब्रह्म ज्ञान की। किसकी बात चल रही है? ब्रह्म ज्ञान की। कुछ लोगों ने बताया कि वेदों का संकलन किया गया, जिसमें बहुत सारे संकलनकर्ताओं के नाम आते हैं, जिनमें से एक हम लोग देखते हैं, एक जो है क्या नाम है? वेद व्यास जी का नाम आता है। किनका नाम आता है? वेद व्यास। इस बात पर भी कंफ्यूजन है कि वेद व्यास कोई एक व्यक्ति थे या ये व्यक्तियों का समूह था, लेकिन जो भी है एक शब्द आपको याद रखना है, वेद व्यास। बाकी वेदों में बहुत सारे ऋषियों महर्षियों का नाम जो है आता है। विश्वामित्र का नाम आपने पढ़ा इसमें, भृगु, कण्व ऋषि, है ना, ऐसे बहुत सारे नाम आपने इसमें पढ़े हैं, ठीक है बात। फिर आगे भी ब्राह्मण वगैरह में भी आपने पढ़ा है, जैमिनी इत्यादि सबको पढ़ा है आप। तो ये जो वेद हैं, कहा गया, माना गया कि ये वास्तव में नित्य है। क्या ये नित्य? ये शाश्वत है। शाश्वत मतलब जो कभी नहीं खत्म होगा। ये क्या है? शाश्वत है। और कुछ ने तो इसे अपौरुषेय भी कह दिया। इस बात में कितनी सच्चाई है इस पर हम नहीं जाएंगे, हम ये बस जानेंगे कि इसकी रचना किसी इस पृथ्वी के, इस धरती के पुरुष ने नहीं की है। ये वो ब्रह्म ज्ञान है, ये वो दिव्य ज्ञान है जो इस प्रकृति ने प्रदत्त की है मनुष्य को, मनुष्य मात्र के कल्याण के लिए। ये अपौरुषेय है, किसी ब्रह्म ज्ञान से ही इसकी प्राप्ति हुई है, ऐसा वेद के बारे में माना गया। ये माना गया शब्द का प्रयोग कर रहा हूं मैं, ऐसा है ऐसी गारंटी नहीं दे रहा हूं मैं, समझ रहे बात को। वेद क्या है? ये अपौरुषेय है, शाश्वत है, नित्य है, और यही वो परम ज्ञान है, यही एकदम लास्ट, एकदम परम ज्ञान, ब्रह्म ज्ञान क्या है? वो वेद है। ऐसी बातें आई, समझ में आ रही बात? वेद, और इसका अर्थ ही क्या होता है? वेद मतलब कि ज्ञान। संकलन किसने किया? वेद व्यास ने। ये चार इसमें नाम आते हैं, कौन कौन? ऋग्वेद, सामवेद, यजुर्वेद और अथर्ववेद। अर्थात मनुष्य यदि इस ब्रह्म ज्ञान को प्राप्त कर ले तो सीधी सीधी बात है, वो ब्रह्म ज्ञानी होकर के इस जीवन मरण के चक्र से मुक्त हो जाएगा, वो इस संसार से मुक्त हो जाएगा, वो इस जगत के दुखों से मुक्त हो जाएगा। अर्थात भारतीय दर्शन की जो मूल जो बात है वो वेदों से ही आरंभ हो जाती है। भारतीय दर्शन में जीवन के दुखों और दुखों के निवारण के बारे में ही बार-बार चर्चा हुई है। हर दार्शनिक इस पर चर्चा किया है, चार्वाक को छोड़कर। चार्वाक हमेशा सुखवाद पर चर्चा करता है, तो चार्वाक को छोड़कर बाकी सभी दार्शनिक जिस दुख और दुख के निवारण की चर्चा करते हैं और दुख निवारण के लिए जिस जीवन जीने की पद्धति, जिस परम ज्ञान की बात करते हैं, वो परम ज्ञान कहां निहित है? वेद में निहित है। कहां निहित है? वेद में निहित है। लेकिन वेदों के संहिता रूप को पढ़ पाना सभी के लिए संभव नहीं था, तो बाद में वेदों का एक कर्मकांडी रूप भी आया, या कहना चाहिए कि ज्ञान मार्ग को देखते हुए लोगों ने कुछ कर्मों को भी अपनाया कि हाँ, हम कुछ ऐसे कर्म करें, कर्मकांड करें जिससे क्या हो, हम उस ब्रह्म तक पहुंच सकें। ब्रह्म के दो रूप बताए गए, मैं उस ब्रह्म के बारे में बताऊंगा थोड़ी देर में आपको। एक पर ब्रह्म, एक अपर ब्रह्म, दो बातें, पर ब्रह्म और अपर ब्रह्म। ये पर ब्रह्म और अपर ब्रह्म क्या है, ये थोड़ी देर में हम लोग लिखेंगे। ब्रह्म क्या है, इसके दो क्लासिफिकेशन करेंगे। लेकिन फिलहाल उस ब्रह्म के बारे में विचार करते हुए कर्मकांड लाए गए। जब कर्मकांड किया गया तब भी दुखों का खात्मा नहीं हुआ, दुखों का सर, जो है पूर्ण नाश नहीं हुआ। तब फिर लोग तप पर गए। जब तप करने लगे तब भी मनुष्य के मन में कुछ इच्छाएं जागृत हुई। आप तपस्या करें, परंतु यदि तपस्या के पश्चात आपके सामने यदि वो ब्रह्म आ जाए या कोई ईश्वर आ जाए और आप उनसे कोई मांग कर लेते हैं, तो क्या आपका कर्म शून्य हुआ?
नहीं
जैसे कहानी आती है ध्रुव की, ध्रुव ने क्या ही मांगा? कहानी, कहानी मैथोलॉजी पर ही ध्यान देना है ना, उसको एकदम सच्चाई और फिर उसको दर्शन में मत ले आना। मैं एक उदाहरण बता रहा हूं। एक तरफ तपस्या किया रावण ने, एक तरफ तपस्या किया प्रहलाद या ध्रुव ने। प्रहलाद ने या ध्रुव ने जब तपस्या किया तो उन्होंने सिर्फ और सिर्फ विष्णु जी का सानिध्य मांगा। उन्होंने राजपाट मांगा क्या? उन्होंने सिर्फ इतना ही कहा, मुझे आपके गोद में बैठना है। ऐसी बात थी ना, सानिध्य मांगा। इस कहानी से हमको सिखाया जा रहा है कि किसी प्रकार अपने आत्मा को परमात्मा को सौंप दो, आपका कर्म शून्य कर लो। अगर विष्णु जी की गोद में बैठ करके वो कोई भी कार्य कर रहा है, अर्थात वो तो परमात्मा ही कर रहे हैं। ये बात उस चित्र में भी बताई जाती है जो आप बचपन से देखते आए हो कि चार पांच घोड़े बंधे हुए हैं, सामने एक सारथी है, पीछे एक धनुर्धारी है, जिसे हम श्री कृष्ण अर्जुन कह रहे हैं। अर्जुन वो आत्मा है, श्री कृष्ण परमात्मा है, और चार घोड़े इंद्रियों के प्रतीक हैं। आपके सभी इंद्रियों का नियंत्रण यदि परमात्मा के हाथ में है तो अर्जुन फिर किसी को मारे, किसी को ना मारे, क्या कर रहा है क्या नहीं कर रहा है, उसका कर्म क्या है, शून्य है। यही बात गीता में अंत तक बताई गई, हाँ कि ना?
Yes sir.
तो तप बताता है हमें, हमें तप सिखा रहा है कि आपको कर्म शून्य करना है। लेकिन हर कोई तप के मार्ग पर ऐसा चल पाया क्या? रावण को बोला गया तो रावण ने फिर अमरता वाली बात कर दी। फिर बहुत सारे ऋषि मुनियों ने भी क्या है, बहुत अलग-अलग प्रकार के विचार रख दिए। तो यदि आप जीवन मांगोगे, यदि आप यहां जीवन में और अन्य शक्तियां मांगोगे तो तप भी आपके लिए सार्थक नहीं है। तो कर्मकांड भी, यदि आप अगरबत्ती जला रहे हो, जला रहे हो एग्जाम से ठीक पहले कि कैसे भी करके भाई साहब एक छप्पन हजार एक सौ, कुछ नहीं चाहिए अपन को, अपन को चाहिए क्या, छप्पन हजार एक सौ। कहीं भी तुम्हारे साथ, अभी तुम्हारा उम्र ही वही है, तुम्हारी बात ही वही है, फिर कहीं से तुमको सुनने मिल गया शिव जी से मांगने के बाद में नंदी के कान में बोलोगे तो वो पूरा होगा, जाके नंदी के कान बोले भाई साहब वो छप्पन हजार एक सौ, डिप्टी कलेक्टर का पद मिल जाए, छप्पन हजार एक सौ मिल जाए, बात उसके बाद खत्म। और गलती से अगर शिव जी तथास्तु बोल दिए ना, फिर मंत्रियों का जो लात झेलवाएंगे तुमको। मैं तुमको कर्म से विमुख होने के लिए नहीं कह रहा हूं, मैं बता रहा हूं कि आप यदि जो मांगोगे इससे अच्छा, आप यदि सही कर्म के बारे में मांगो, जीवन जीने का तरीका सीखने के बारे में बोलो, और जो कुछ भी अभी तक प्राप्त हो उसके लिए धन्यवाद यदि देते हो तो शायद ज्यादा सुखद होगा। हम लोग thank you बोलने के लिए कभी मंदिर नहीं जा पाते ना, कभी-कभी हाँ जाते हो बहुत अच्छी बात है, अगर जाते हो तो जाना चाहिए, thank you बोलने के लिए ज्यादा जाना चाहिए, मांगने के लिए कम। मतलब इमेजिन कर रहे हो वो सबसे बड़ा दाता है तो तुम भीख क्या मांग रहे हो, इस लेवल पे हम सब भिखारी हो जाते हैं। ऐसी सारी बातें ब्राह्मण और अरण्यक ग्रंथों में आ रही है, ऐसा हम करते हैं, इसीलिए सनातन मत में बहुत सारी बातें जुड़ी हुई हैं। तब फिर बात आई किसकी, उपनिषद की। इस चैप्टर का नाम वेद एवं उपनिषद क्यों है? वेद, ब्राह्मण, अरण्यक एवं उपनिषद क्यों नहीं है? इस बात को समझो। वैदिक ज्ञान को वैदिक कर्मकांड और तप पर जो है बाद में परिवर्तित किया गया, लेकिन समझ में आया न इस तप से न इस कर्मकांड से किसी से भी जो है उस ब्रह्म ज्ञान की प्राप्ति नहीं हो रही है। इसलिए कर्मकांडों से तप से ऊपर उठ करके फिर से विचार उत्पन्न हुआ और इस नए विचार को यहां से फिर हम उठ करके गए। तब जब हम लोग जिस ब्रह्म ज्ञान की प्राप्ति के लिए आगे बढ़े, वो ब्रह्म ज्ञान हमें कौन देगा? उपनिषद देगा। कौन देगा? उपनिषद देगा। आखिर ये उपनिषद क्या है? एक शब्द हमारे पास है क्या? उपनिषद। उपनिषद क्या है? तो उपनिषद शब्द को यदि ध्यान से हम देखें तो ये बना हुआ है किससे? ये बना हुआ है उप धन नी धन सद। सभी के सभी मुझसे आ, हिंदी व्याकरण में संधि पढ़ चुके हो, तो सर ये मूर्धन्य श ता कहां, वहां दंतमूल सा में कैसे बदल गया, ये सब प्रश्न अभी नहीं पूछना।
उपधन निधन शद, इसका मतलब क्या होता है? उप का मतलब क्या होता है? समीप में। नी का मतलब क्या होता है? श्रद्धा पूर्वक, श्रद्धा। और शद मतलब की बैठना। अर्थात शिष्य का, शिष्य का गुरु के समीप, शिष्य का गुरु के समीप श्रद्धा पूर्वक बैठना ही उपनिषद है। ठीक है बात? शिष्य का गुरु के समीप श्रद्धा पूर्वक बैठना ही क्या है? बैठना। एकदम साधारण अर्थों में यदि हम लोग इसे शाब्दिक अर्थ को अगर पूछे, पूछा गया है ना आपको उपनिषद का क्या अर्थ है, तो आप बताओगे उपनिषद बना है उपधन निधन शद से, जिसका अर्थ, अब एक एक मत लिखना वरना दो नंबर का है, जगह ज्यादा हो जाएगा। उपधन निधन शद से, जिसमें, जिसका अर्थ होता है शिष्य का गुरु के समीप श्रद्धा पूर्वक बैठना। और गुरु के समीप श्रद्धा पूर्वक बैठने से क्या होगा? क्या होगा? ज्ञान की प्राप्ति होगी। क्या होगा भाई? ज्ञान की प्राप्ति होगी। बिल्कुल सही बात है। उपनिषद के कारण में अर्थात क्या हुआ? इसके कारण में ब्रह्म ज्ञान की प्राप्ति हुई। कौन से ज्ञान की प्राप्ति हुई? ब्रह्म ज्ञान की प्राप्ति। और ब्रह्म ज्ञान की प्राप्ति होने से क्या हुआ? ब्रह्म ज्ञान की प्राप्ति से दुख का नाश हुआ। दुख का क्या हुआ? नाश हुआ। जिसे भी ज्ञान की प्राप्ति होती जाएगी उसके दुख का तो समन होता जाएगा। जब तक ज्ञान की प्राप्ति नहीं है तब तक के दुख ही दुख होंगे ही होंगे। और ब्रह्म ज्ञान की प्राप्ति से दुखों का नाश होगा, या इसी को हम और कह सकते हैं कि इससे व्यक्ति को ब्रह्मानुभूति होगी, ब्रह्मानुभूति होगी। और इसलिए ब्रह्मानुभूति होकर के वह व्यक्ति जो मुमुक्षु है, उस मुमुक्षु को क्या होगा? उसे मोक्ष प्राप्त हो पाएगा। मुमुक्षु किसे कहते हैं? वह जो मोक्ष की इच्छा रखता है। तो वह जो मोक्ष की इच्छा रखता है वही तो उपनिषद होगा, वही तो गुरु के समीप बैठ करके ब्रह्म ज्ञान की प्राप्ति के लिए चाहेगा। और जब उसे ब्रह्म ज्ञान की प्राप्ति होगी, जब उसे उस ब्रह्म की अनुभूति होगी, तब वह मुमुक्षु मोक्ष को प्राप्त करेगा। यही है उपनिषद का सार, यही है उपनिषद का मतलब। समझ में आई बात? हाँ कि ना? ब्रह्म की अनुभूति, वह अनुभूति जो साधारण मनुष्य को नहीं होती है, वो मूल अनुभूति। और ब्रह्म भी दो रूप में, एक पर ब्रह्म, एक अपर ब्रह्म। एक वो जो, ये सब मैं वेद या उपनिषद की भाषा में बता रहा हूं। अभी अब यहां पर आप बौद्ध मत को, जैन मत को, चार्वाक को, इनको ला करके अभी फिलहाल मत सोचिएगा। वो दो दिन पहले तक हमारा काम खत्म हो गया। अब हम लोग सिर्फ वेद और उपनिषद क्या कहते हैं मैं सिर्फ वो बता रहा हूं। मैं क्या सोचता हूं, तुम क्या सोचते हो, तुमने बौद्ध से क्या सीखा, तुमने जैन से क्या सीखा, तुमने किसी और से क्या सीखा, वो मायने नहीं रखता। अब हम लोग सिर्फ वो जानेंगे जो वेद या उपनिषद कहते हैं।
जैसी मैं चारवाक कहूँगा इन सभी बातों की धज्जियाँ उड़ जाएँगी।
Yes.
तब फिर तुम्हारे मन में नहीं आया सर लेकिन वहाँ तो वो बोले थे। यही भारतीय दर्शन की खूबसूरती है कि पैरेलल में हम लोग बहुत सारे कॉन्सेप्ट को सीखते हैं। तो वेद उपनिषद के हिसाब से ब्रह्म दो प्रकार के हैं, पर ब्रह्म और अपर ब्रह्म। एक जो कि सगुण है, जिसको कि आप जान सकते हो, महसूस कर सकते हो। आप देखे होगे कि कई लोग लीन हो जाते हैं कृष्ण भक्ति में, मीराबाई। कई लोग लीन हो जाते हैं श्री राम के चरणों में, कई लोग लीन हो जाते हैं श्री कृष्ण के चरणों में। कहीं ना कहीं किसी को गुरु मान करके उन्हीं के चरणों, श्री चरणों में लिप्त हो जाते हैं। कोई सिर्फ राधे राधे गाते हुए ही क्या है, लिप्त हैं। तो वो उन भावों में, उन शब्दों में या अपने एक दुनिया में एक परब्रह्म को प्राप्त कर चुके हैं और वो उसी में लीन है। लेकिन जो दार्शनिक विचारधारा जहाँ तक और जाती है वो बताते हैं कि ये सब ईश्वर एक लेवल है, इन सब से भी ऊपर ब्रह्म है जिसके अंतर्गत ये सारा का सारा चीज समाहित है। ब्रह्म को एक विशेष शब्द से जो है परिभाषित किया जाता है, वो शब्द मैं आपको लिखवाऊँगा अभी, ठीक है। तो पहले तो एक क्वेश्चन लिखेंगे हम लोग, वेद क्या है। उत्तर मैं नहीं लिखवाऊँगा, उत्तर आप घर से लिख के आएँगे। लिखेगा वेद क्या है, लिख लेंगे क्या हम लोग, वेद क्या है, पक्की बात,
Yes, sir. Yes, sir.
पक्की बात ना, वेद क्या है।
Yes, sir.
दूसरा क्वेश्चन लिखेंगे हम लोग, उपनिषद क्या है। उपनिषद क्या है। उपनिषद को वेदांत भी कहा जाता है। उपनिषद को क्या कहते हैं हम लोग, क्योंकि वेदों का अंतिम ज्ञान, परम ज्ञान यहीं पर है। और चूँकि एग्जाम में यह आया हुआ भी है दो बार, इसलिए मैं इसको लिखवा देता हूँ उपनिषद को। लिखिएगा उपनिषद को, यह बात तो लिख ही लिए होगे, ठीक।
Yes, sir.
उपनिषद से तात्पर्य उस ब्रह्म विद्या से है, उपनिषद से तात्पर्य उस ब्रह्म विद्या से है जिससे ब्रह्म विद्या या ब्रह्म ज्ञान से है, जिससे अज्ञानता का पूर्ण नाश हो जाता है, अज्ञानता का पूर्ण नाश हो जाता है तथा, तथा मुमुक्षु को, मुमुक्षु को ब्रह्मानुभूति होती है, मुमुक्षु को ब्रह्मानुभूति होती है जिससे वह बंधन मुक्त हो जाता है, बंधन मुक्त हो जाता है।
बाकी इससे पहले आप लोग उपधन निधन सद वाली बात लिख लेंगे, ठीक है बात। चलो अब इसमें एक बात आती है, अच्छा उपनिषद हैं कितने, इस पर भी एक चर्चा है। उपनिषद कुल कितने हैं? बताया जाता है कि उपनिषद हैं 108, लिख लीजिएगा, लिखे मुक्ति मुक्तिकोपनिषद, मुक्तिक उपनिषद, मुक्तिकोपनिषद, मुक्तिकोपनिषद के अनुसार उपनिषदों की संख्या 108 है, परंतु इनमें से 10 ही प्रमुख हैं, परंतु इनमें से 10 ही प्रमुख हैं, इनमें से 10 ही प्रमुख हैं। चलो कोशिश करें दसों को लिखने का, लिख लो, जरूरी नहीं कि हमेशा याद रहे, लेकिन फिर भी आपको अगर प्री पढ़े तो याद रहना भी चाहिए। चलिए लिखिएगा, पहला ईश, ईशोपनिषद करके लिखते हैं, शॉर्टकट में लिखो ईश। दूसरा लिखो प्रश्न, प्रश्नोपनिषद। तीसरा लिखो कठ, कठ उपनिषद, कठोपनिषद। फिर लिखो केन, केन उपनिषद, केन, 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 ठीक। फिर लिखो मुंडक, मांडुक्य, मुंडक, मुंडक के बाद लिखो मांडुक्य, मांडुक्य के बाद लिखो ऐतरेय, ऐतरेय, फिर लिखो तैत्तिरीय, तैत्तिरीय। ये शब्द सारे नए नहीं होने चाहिए आपके लिए, सारा शब्द जाना पहचाना है, है ना? कितने हुए? आठ ही हुए। हाँ लिखो, एक तो बृहदारण्यक उपनिषद, एक छांदोग्य भी नहीं लिखे क्या? लिखो छांदोग्य और बृहदारण्यक, छांदोग्य और अगला लिखेंगे बृहदारण्यक। बस ये 10 महत्वपूर्ण है और हैं बहुत। एक तो खुद यही मुक्तकोपनिषद ये है, एक श्वेताश्वर उपनिषद है, ऐसे हैं बहुत, लेकिन इन दसों को पढ़ने से बात आपकी बन जाएगी, ऐसा बताया जा रहा है। ठीक है, इसी टॉपिक में तीन चीजों को हमको जानना है। एक हमको जानना है इनके अनुसार ब्रह्म क्या है, इनके अनुसार आत्मा क्या है, और इनके अनुसार रीत क्या है।
इन तीन चीजों को हमको जानना है, ठीक है। चलिए लिखेगा तो फिर ब्रह्म, ब्रह्म क्या है, हेडिंग डालिएगा ब्रह्म, लिखेगा ब्रह्म वैदिक परंपरा में, वैदिक परंपरा में कहा गया है कि, कहा गया है कि ब्रह्म, ब्रह्म बृह धातु से बना है, बृह धातु से बना है, ब्रह्म बृह धातु से बना है, जिसका अर्थ होता है, जिसका अर्थ होता है बढ़ना या फैलना, जिसका अर्थ होता है बढ़ना या फैलना। बृह मतलब कि ये फैल रहा है, बढ़ रहा है, व्यासित हो रहा है, ठीक है। लिखिए ब्रह्म शब्द को, ब्रह्म शब्द को तज्जल्लान कहा गया है, तज्जल्लान, तत् ज ल अन, लिख लो ऐसा पहले फिर बताता हूं क्या है ये। तज्जल्लान, तत् ज ल अन, तज्जल्लान, ठीक है बात समझो। तज्जल्लान लिखिएगा, तत् अर्थात, तत् अर्थात तत्व, ज अर्थात जन्म या उत्पन्न, ल अर्थात लीन, ल अर्थात लीन, और अन अर्थात जीवित, अन अर्थात जीवित।
अर्थात लिखिएगा, अर्थात ब्रह्म ही वह तत्व है, ब्रह्म ही वह तत्व है जिससे सारा विश्व, सारा विश्व उत्पन्न होता है, उसी में अंततः लीन होता है। ब्रह्म ही वह तत्व है जिससे सारा संसार जन्म लेता है। ब्रह्म ही वह तत्व है जिसमें, जिससे सारा संसार जन्म लेता है, उसी में अंततः लीन होता है एवं उसी में जीवित रहता है, उसी में जीवित रहता है। इसे सर्वम खलु इदम ब्रह्म भी कहा गया। इसे सर्वम खलु इदम ब्रह्म भी कहा गया। सर्वम खलु इदम ब्रह्म अर्थात, अर्थात सब कुछ ब्रह्म ही है, सब कुछ ब्रह्म ही है। चलो अगला लाइन लिखेगा, उपनिषदों के अनुसार ब्रह्म के दो रूप हैं, एक अपर ब्रह्म और एक पर ब्रह्म। एक अपर ब्रह्म और एक पर ब्रह्म। उपनिष-, उपनिषदों के अनुसार ब्रह्म के दो रूप हैं, अपर ब्रह्म और पर ब्रह्म, दो रूप। ठीक है। प्र-, पर ब्रह्म नहीं, अपर ब्रह्म अर्थात, अपर ब्रह्म अर्थात ईश्वर जो सगुण है, सविकल्प है। पूर्णविराम डालिएगा। पर ब्रह्म अर्थात, जो अगोचर हैं, अनिर्वचनीय हैं, अगोचर हैं, अनिर्वचनीय हैं। हो गए भारी भरकम शब्द फेंक के मार दिए। अब समझो उसको, पढ़ो क्या लिखे हो उसको। ब्रह्म के, ब्रह्म का वास्तविक जो रूप है वो तो समझ में आ गया होगा, भले ये शब्द बहुत क्लिष्ट दिख रहा है तज्जल्लान, लेकिन आप सभी हिंदी इतना तो पढ़े हो कि ये संधियों से बना है। तत् अर्थात तत्व, और हम लोग हमेशा ज लगाते हैं ना, ज लगा करके हम लोग बनाते थे पानी के परि, जितने भी पर्यायवाची हैं उसमें ज लगाने से कमल की पर्यायवाची बन जाती, ऐसा पढ़ते थे। भूमिज कह देते हैं हम लोग किसको, घास के तिनके को, भूमि से जन्मा, तो वैसे ही तत्व से जन्मा। फिर ल अर्थात लीन, अर्थात अंततः जिसमें जाकर के लीन होना है, और अन अर्थात वही जीवित रहना, अर्थात वो ब्रह्म ही है, वो ब्रह्म ही वह तत्व है जहां पर क्या है, सब जन्म पाते हैं, वहीं पर जाके लीन होते हैं और वहीं जाकर के अंत हो जाते हैं। एकदम सिंपल सा डेफिनेशन है किसका, ब्रह्म का। यदि आपने ये लिख दिया तो ब्रह्म क्या है वो अपने आप में समझ में आ जाता है। यदि चार नंबर की बात आई तो फिर एक फेंक के मारना, क्या, सर्वम खलु इदम ब्रह्म, अर्थात सब कुछ ब्रह्म ही है। सर्वम खलु इदम ब्रह्म अर्थात सब कुछ ब्रह्म ही है। ठीक है, तो ये जो मैं लिखवा रहा हूं कोट, यदि आप ये कर देते हो तो ज्यादा नंबर मिलने के चांस है, नहीं याद आया तो भी कम से कम इतना ही लिख देना, सब कुछ ब्रह्म ही है, ऐसी बातें लिख देना, गलत मत लिख के आना। लेकिन इसीलिए मैं बोलता हूं लिखते रहो, चेक कराओगे समझ में आने लगेगा। ठीक है बात, सर्वम खलु इदम ब्रह्म। अब उपनिषदों ने बताया कि ब्रह्म के दो रूप हैं, एक पर ब्रह्म एक अपर ब्रह्म, जो कल तक की क्लास में हमने चर्चा भी किया था। ब्रह्म कौन? जो इस संसार से भी ऊपर है, ईश्वर से भी बड़ा है, वो कौन है? वो, और ब्रह्म का कौन सा वाला रूप? अप नहीं, पर ब्रह्म ना। अपर ब्रह्म कौन है? देखो क्या लिखे हो अपर ब्रह्म में, पढ़ो, ईश्वर लिखे हो, जो सगुण है, जो सोपाधिक है, जो सगुण है, जो सोपाधिक है, ऐसे सारे शब्द लिखे हम लोग, जो निर्वचनीय है। हम ईश्वर किसी को मानते हैं, हम जिसको अपना अपर ब्रह्म मानते हैं, हम देखते हैं हाँ वो श्याम रंग का है, गाना गा रहे होते हैं, काली कमली वाला मेरा श्याम, अरे मग्न है उसी में।
लड्डू गोपाल बना करके उसी में मग्न है। तो ये क्या है? गोचर है। और वो जो अगोचर है, जो अनिर्वचनीय है, वो क्या, कौन है? परब्रह्म है। वो कौन है? परब्रह्म है। यहां पर ये सगुण निर्गुण सिद्धांत वाली बात नहीं है, यहां पर बात एकदम परब्रह्म की चल रही है। ठीक है, बात समझ में आई बात? तो ये है क्या ब्रह्म की, की बात। दूसरा शब्द मैंने बोला था किसके बारे में चर्चा होनी है? आत्मा। लिखेगा आत्मा। वेद उपनिषद में आत्मा को माना गया है या नहीं?
ये ईश्वर जो सगुण है तो इसमें ये पांच तत्व तो है सगुण।
हाँ बिल्कुल, वही भगवान, इन्हीं जिसको हम महसूस कर लें,
सूर्य, नदी, पहाड़।
सब कुछ, सारा चीज, सभी में तो ईश्वर देखते हैं हम, है ना, सभी में ईश्वर ढूंढते हैं हम। आत्मा, तो आत्मा के बारे में हमने पहले भी बहुत अच्छे से डिस्कशन किया हुआ है। ये आत्मा वही है जो कर्म सिद्धांत को पूर्ण कराता है। तो लिखेगा वेद एवं उपनिषद ने आत्मा की सत्ता को स्वीकार किया है। वेद एवं उपनिषद ने आत्मा की सत्ता को स्वीकार किया है। आत्मा की अमरता के सिद्धांत को भी स्वीकार किया है। आत्मा की अमरता के सिद्धांत को भी स्वीकार किया है। बस इतना ही लिख दें पर्याप्त, ज्यादा डिफाइन करने की जरूरत नहीं है। यदि आपको दो या चार नंबर में आएगा तो आप डिफाइन कर सकते हो, आप में क्षमता है, ऐसा मेरा मानना है। गलत तो सिद्ध नहीं होने दोगे ना मेरी मान्यता, क्योंकि ये आत्मा संबंधी विचारधारा ये वही है जो गीता में कहा गया, आत्मा ना जन्म लेती है ना मरती है, ये सदैव एक शरीर से दूसरे शरीर में प्रवेश करती है। इसी को आमर, आ, आत्मा के अमरता का सिद्धांत के तौर पर एक शब्द में लिखवा दिया हूं, ज्यादा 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 लिखने का कोई मतलब नहीं है। समझ गया बात को? एक और बात जो वेद और उपनिषद वाले टॉपिक में आपको जानना है वो है क्या? रीत। क्या है रीत? लिखेंगे रीत। क्या है रीत? आर आई टी, बिंदास एकदम। जब तक पश्चिमी दर्शन तक हम नहीं जाते तक बहुत दिक्कत रहेगा इधर।
सर वो वहाँ पर लिखे थे ना, love for knowledge, knowledge love for wisdom.
हाँ हाँ ठीक है ना, तो ज्ञान के लिए बोलो, विवेक के लिए बोलो, ज्ञान का ऊपर रूप है तो विजडम लिख लो, ज्यादा अच्छा लग रहा है तो। लेकिन आपको ऐसा लिखना भी नहीं है, आपको तो ज्ञान के प्रति अनुराग ही लिखना है। ठीक है, कोशिश करना रोमन लेटर्स का यूज नहीं करना हिंदी वाले, कोशिश यही रहे। ठीक है, जैसे आप philosophy शब्द लिखते हो तो देवनागरी लिपि में philosophy लिखो, अंग्रेजी स्पेलिंग मत झाड़ के आना उधर पे, ठीक है। फिलोस धन सोफिया, उधर स्पेलिंग मत लिखते रहना, उसको देवनागरी लिपि में लिखना, ठीक है बात। चलो, तो रीत के बारे में, रीत ये वही रीत है, याद करो जब हम लोग पढ़ रहे थे वैदिक काल, फिर मैं आपको इतिहास की कक्षा में लेकर के जाना चाहूंगा, तो वहां पर हमने देखा था कि ऋग्वेद में सबसे ज्यादा 250 बार वर्णन इंद्र का है, 200 बार वर्णन अग्नि का है और 30 बार वर्णन ऋतस्य गोप अर्थात वरुण का है। वरुण वही देवता है जो नियामक का देवता कहलाता है, अर्थात ऋतस्य गोप नियामक का देवता, अर्थात संसार के नियम को चलाने वाला ही क्या है? वरुण। तो रीत क्या है? इस संसार में जो कुछ भी सिद्धांत कार्य कर रहे हैं, इस संसार को चलाने के लिए जो भी नियम बने हुए हैं, जो नियम बनाए जा रहे हैं, बनते जा रहे हैं, वो नियम कौन बना, क्या है? रीत है। रीत समझ में आ रहा है आपको? कोई भारी भरकम शब्द नहीं है, ये वही है नियम जो बनते जा रहे हैं। कैसे? यूं ही कुछ सामाजिक नियम, कुछ धार्मिक नियम, कुछ नैतिक नियम, कुछ नैतिक नियम बनते चले जा रहे हैं। मंदिर में प्रवेश करना है, आप कभी भी जूता चप्पल पहन के तो प्रवेश नहीं कर जाओगे, आपको पता है। किसी के घर जाओगे तो कैसा व्यवहार करो, सामाजिक नियम भी। किसी दूसरे के घर जाओगे तो कैसा व्यवहार करो। किसी के घर में पहली बार गए एकदम अनजान टाइप का, और चले गए एकदम किचन में घुस गए, हाँ दे ना मैं काटता हूं सब्जी को। आपको काम करने की इच्छा हो, वैसे तो ये थोड़ी अजीब बात है कि काम करने की इच्छा तो होती नहीं हमारी कभी, लेकिन फिर भी यूं ही कहीं पहुंच गए, अचानक से किसी घर में गए हो, वो वहां एक अंकल जी हैं बैठे बैठे न्यूज चैनल देख रहे हैं, तुम जाकर के कार्टून लगा के चले आओगे। मतलब किसी ने बोला तुमको ऐसा मत करो, जरूरी नहीं कि कोई तुमसे कुछ सिखाए, लेकिन तुम्हारे अंदर अपने आप आया कि नहीं ऐसा वाला नहीं करना चाहिए। नियम, ये नियम सामाजिक नियम हो, चाहे ये पूरा प्राकृतिक नियम हो, या जो कोई भी नियामक के देवता कौन है? वरुण। और ये किस कहां से आती है भाई? रीत से। ठीक है, तो रीत के बारे में क्या क्या क्वेश्चन पूछा गया, एक बार क्वेश्चन पढ़ें।
रीत से आप क्या समझते हैं?
रीत से आप क्या समझते हैं पूछा गया है, और क्या बोला गया है? वैदिक परंपरा में रीत क्या है? ये 4 नंबर में है। चलो ठीक है, चलो लिखोगे रीत के बारे में, लिख लो रीत लिखो। वैदिक एवं वैदिक एवं औपनिषदिक, औपनिषदिक, उपनिषद से शब्द बना है औपनिषदिक परंपरा में, परंपरा में रीत को, रीत को व्यवस्था का नियम, व्यवस्था का नियम कहा गया है, व्यवस्था का नियम कहा गया है।
रीत का शाब्दिक अर्थ है, रीत का शाब्दिक अर्थ है उचित या सही। रीत का शाब्दिक अर्थ है उचित या सही। ठीक है बात। तो कुल मिलाकर के देखा जाए तो रीत ही वो व्यवस्था है जिससे पूरे सामाजिक और ये पूरा प्राकृतिक नियम, नियम जो है चल रहा होता है। तो रीत के तीन रूप देखने को मिलते हैं। लिखिएगा, पहला रीत के जो तीन रूप या तीन क्षेत्र हैं वो है, पहला प्राकृतिक व्यवस्था का नियम, प्राकृतिक व्यवस्था का नियम। दूसरा नैतिक व्यवस्था का नियम, नैतिक व्यवस्था का नियम। तीसरा कर्मकांड व्यवस्था का नियम। इस प्रकार, इस प्रकार रीत जगत की शाश्वत, जगत की शाश्वत तथा अनुल्लंघनीय, अनुल्लंघनीय प्राकृतिक तथा नैतिक व्यवस्था है, व्यवस्था है। ऋग्वैदिक परंपरा में, ऋग्वैदिक परंपरा में या वैदिक परंपरा में, वैदिक परंपरा में इसके संचालक वरुण देवता को माना गया है, वरुण देवता को माना गया है। क्या इसको दो या चार नंबर दोनों के लायक अब हम लोग लिख सकते हैं, है ना?
Yes sir.
और यही रीत के अंतर्गत एक शब्द आया है, देखो वहां पर क्या, दूसरा पॉइंट नैतिक नियम, है ना, नैतिक व्यवस्था।
नैतिक व्यवस्था।
इसी नैतिक व्यवस्था को हाईलाइट करो। नैतिक व्यवस्था रीत के नैतिक व्यवस्था के अंतर्गत ही, रीत के नैतिक व्यवस्था के अंतर्गत ही, रीत के नैतिक व्यवस्था के अंतर्गत ही कृत प्रणाश, कृत प्रणाश एवं अकृतभ्युपगम, अकृतभ्युपगम का सिद्धांत दिया गया है, का सिद्धांत दिया गया है। अब ये दोनों सिद्धांत मैं लिखवा नहीं रहा हूं दोबारा, हम लोग लिख चुके हैं पहले ही। कृत प्रणाश का तात्पर्य क्या देखे थे हम लोग? यदि कर्म करेंगे तो उसका फल अवश्य मिलेगा, ये रीत कहता है, है ना। और न मिले यही हमारी इच्छा होगी, यही हमारा, हम इसी ज्ञान की प्राप्ति के लिए जा रहे हैं। तो रीत कहता है कि यदि आपने कर्म किया है तो कर्म का फल अवश्य मिलेगा, यही है कृत प्रणाश। और अकृतभ्युपगम क्या है? अकृतभ्युपगम अर्थात यदि कर्म नहीं किया है हमने तो उसका फल भी नहीं मिलेगा, उसका फल भी नहीं मिलेगा। तो यहां तक मुझे लगता है इस अध्याय से आने वाले सभी प्रश्न अब आप लिख भी सकते हो या कुछ अन्य भी प्रश्न बनेंगे, वो सारा का सारा आपसे बन जाएगा। ब्रह्म, आत्मा, वेद, ये तीन टॉपिक नहीं पूछे गए हैं। उपनिषद, कृत प्रणाश, अकृतभ्युपगम और रीत, ये तीन टॉपिक पूछे गए हैं। समझ में आई बात? सारे क्वेश्चन दो नंबर में ही आए हुए हैं, एक आध चार नंबर की बात है। तो सारा का सारा लिख सकते हैं हम लोग, हाँ कि ना? लिख सकते हैं पूरा? ठीक है बात। चलो तो आज यहीं पर इंड करते हैं कक्षा। कल हम आरंभ करेंगे क्या? गीता से। और ये मैं बोल रहा हूं ऑनलाइन वालों के लिए, क्योंकि अब होगी आप लोग की कॉपी चेकिंग आरंभ। निकालिए सभी कॉपी।
सर इसमें ना एक प्रस्थान त्रयी प्रस्थान
क्या है? अच्छा, प्रस्थानत्रयी से आपका, बहुत सुंदर, बहुत सुंदर। हाँ भाई, हाँ सुन लो ऑनलाइन वाले भी, मत बंद करो मोबाइल। <laughs> हाँ चलो, प्रस्थानत्रयी क्या है ये भी लिखवा देता हूं। प्रस्थानत्रयी वैसे मैंने आपको बताया था, प्रस्थानत्रयी किसे कहते हैं, किसको याद है प्रस्थानत्रयी बोलो? जब मैं आपको दर्शन का परिचय देते जा रहा था तो वहां पर मैंने बताया था कि यहीं से प्रस्थानत्रयी शब्द की उत्पत्ति होगी। लिखो प्रस्थानत्रयी। प्रस्थानत्रयी, प्रस्थानत्रयी में तीन ग्रंथों को शामिल किया गया है। प्रस्थानत्रयी में तीन ग्रंथों को शामिल किया गया है। पहला ब्रह्मसूत्र, आ, पहला ब्रह्मसूत्र नहीं बोलना चाहिए था मुझे, पहला उपनिषद लिखो, मतलब सीक्वेंस में चलेंगे तो अच्छा रहेगा। पहला उपनिषद, दूसरा ब्रह्मसूत्र, ब्रह्मसूत्र, और तीसरा गीता, तीसरा गीता। अब याद आया, एक दिन मैं ऐसे तीन कॉलम बनाया था, बोला था इन्हीं तीनों को मिला के हम प्रस्थानत्रयी कहेंगे। प्रस्थानत्रयी क्या है? ब्रह्म, ब्रह्म, ये उपनिषद तो समझ में आ गया हमको, और उपनिषदों का सार ही गीता है जो पढ़ने वाले हैं। अब ब्रह्म सूत्र क्या है? तो ब्रह्म सूत्र ऐसे याद नहीं आएगा आपको। ब्रह्म सूत्र के ब्रैकेट में लिखो वेदांत सूत्र, वो जो छठवां दर्शन है ना हमारा षड दर्शन का, उसी का वेदांत सूत्र को ही ब्रह्म सूत्र भी कहते हैं। तो तीनों को मिला करके क्या कहा जाता है? प्रस्थानत्रयी। और ज्यादा इसमें मैं नहीं लिखवाऊंगा, आप इसको आराम से लिखिएगा, इसके बारे में विचार कीजिएगा। क्या किसे कहते हैं हम लोग ब्रह्म, आ, किसे कहते हैं हम लोग ये प्रस्थानत्रयी? हिंदू धर्म के या कहना चाहिए सनातन धर्म के जो मूल भूत सिद्धांत है, जो कोर कॉन्सेप्ट है, वो कहां पर मौजूद है? प्रस्थानत्रयी में। कहां पर मौजूद है? प्रस्थानत्रयी मौजूद है। अगर किसी भी बात को लेकर के विचार विमर्श करना हो, यदि किसी भी बात को लेकर के कोई डाउट आ जाता है या किसी भी प्रकार का क्या हो, वाद विवाद की स्थिति हो, तो विवाद का हल कहां से मिलेगा? प्रस्थानत्रयी। सनातन मत के किसी भी प्रश्न का उत्तर अगर ढूंढना है तो इन तीन चीजों में ढूंढना होता है। कहां? उपनिषद, गीता, ब्रह्मसूत्र। इनमें जो बातें लिखी हैं वही सत्य है, ऐसा हम लोग मानेंगे। ठीक है, तो सनातन मत के अंतिम सत्य या अंतिम सिद्धांत कहां पर है? प्रस्थानत्रयी में, इन्हीं को कहा गया है। ठीक है बात, चलो।